नमस्कार साथियों, मैं मास्टर vinod sir हाजिर हूं एक और नए टॉपिक के साथ। देखिए साथियों, पाश्चात्य दार्शनिक यानी जो विचारक हैं, ये हम आपको इस वीडियो के माध्यम से, इस चैनल के माध्यम से प्रोवाइड कर रहे हैं। इससे पहले हमने आपको प्लेटो पेश किया है। आज हम एक इसी वीडियो में पूरा जर्मी बेंथम आपको समझाई दे रहे हैं। टॉपिक को अंत तक जरूर देखें। आप टॉपिक को पूरा देखेंगे तभी जाके आपको टॉपिक समझ में आएगा। तो जरा देखिए, ये देखिए, ये हैं जर्मी बेंथम। जो जर्मी बेंथम है, इनका जन्म फरवरी 1748 को हुआ था तथा इनकी मृत्यु 1832 को हुई थी। तो देखिए, इनके बारे में काफ़ी अच्छे फैक्ट्स हम आपको क्लियरिटी से समझाई दे रहे हैं, जरा देखना। परिचय है इनका, इनका जो परिचय है इसमें देखिए, इनका जन्म लंदन में फरवरी 1748 को एक प्रतिष्ठित वकील परिवार में हुआ था। इन्होंने 15 वर्ष की अवस्था में ही ग्रेजुएशन यानी बीए कर लिया था। लिंकन्स इन से, लिंकन्स इन एक कॉलेज है, कॉलेज है जिससे इन्होंने बैरिस्टर की उपाधि प्राप्त की थी। किसकी उपाधि प्राप्त की थी? बैरिस्टर की। 1732 यानी 1772 से वकालत शुरू की थी, यानी इनके द्वारा 1772 से ही वकालत की परीक्षा या वकालत शुरू कर दी गई थी। 1792 को फ्रांसीसी राष्ट्रवादी संसद ने, यानी फ्रांस की जो राष्ट्रवादी संसद थी, उन्होंने इन्हें अपनी नागरिकता ग्रहण दे दी थी। यानी 1792 को फ्रांसीसी राष्ट्रवादी संसद ने इन्हें, इन्हें, इन्हें मीन्स जर्मी बेंथम को नागरिकता दे दी थी। देखिए, मिल्स इनके शिष्य, यानी Mills means J S Mills हैं जो, वो इनके शिष्य थे। रिकार्डो इनके अनुयायी थे, रिकार्डो इनके अनुयायी थे। ये देखिए आगे इसमें कोटेशन दिया गया है, काफी महत्वपूर्ण कोटेशन है। मैं जेम्स मिल का आध्यात्मिक पिता हूं। कौन कह रहा है इस बात को? जर्मी बेंथम। मैं जेम्स मिल का आध्यात्मिक पिता हूं, मिल्स रिकार्डो का आध्यात्मिक पिता है। मिल्स रिकार्डो का आध्यात्मिक पिता है। इस तरह रिकार्डो मेरा आध्यात्मिक पौत्र है। आपको समझ में आ गई होगी कोटेशन। यदि आपको समझ में नहीं आई है तो एक बार फिर से जान लीजिए। जर्मी बेंथम इस बात को कह रहे हैं कि मैं मिल्स का आध्यात्मिक गुरु हूँ। किसका गुरु हूँ? मिल्स का आध्यात्मिक पिता हूँ। मिल्स रिकार्डो का आध्यात्मिक पिता है। इस तरह रिकार्डो मेरा आध्यात्मिक पौत्र है। क्या है? पौत्र। आगे बेंथम जो बेंथम है वो उपयोगितावाद का जनक, व्यक्तिवाद का समर्थक, उदारवादी तथा सुधारवादी विधिवेता माने जाते हैं। यानी जो बेंथम है ये उपयोगितावादी यानी उपयोगितावाद का जनक, व्यक्तिवाद का समर्थक और उदारवादी तथा सुधारवादी विधिवेता माने जाते हैं। इनकी रचनाएं हैं, इंपॉर्टेंट रचना है इनकी। ये रचना की दृष्टि से एक बहुत ही बड़े लेखक माने जाते हैं, यानी महान लेखक थे। मेरी पी मेक के अनुसार एक और दार्शनिक हुए हैं मेरी पी मेप, ये लिखा हुआ है। मेरी मेरी पी मेप के अनुसार सत्रह सौ सत्तर, सत्रह सौ सत्तर से अठारह सौ बत्तीस तक प्रतिदिन ये पंद्रह बड़े प्रश्न लिखा करते थे, यानी बड़े लेखक थे, महान लेखक थे। तो मेरी पी मेप के अनुसार सत्रह सौ सत्तर से अठारह सौ बत्तीस तक प्रतिदिन पंद्रह बड़े प्रश्न लिखते थे। इनकी पांडुलिपि, पांडुलिपि का मतलब होता है हस्तलिपि, हस्त हस्त ग्रंथ, यानी हाथ से लिखे हुए ग्रंथ इनके एक सौ अड़तालीस बक्सों में या बॉक्सों में लंदन विश्वविद्यालय तथा ब्रिटिश म्यूजियम में रखे हुए हैं। आपको समझ में आ गया वो क्लैरिटी से। आप इसको एक बार फिर से दोहरा लीजिए कि एक महान लेखक थे मेरी पी मेप के अनुसार, मेरी पी मेक के अनुसार सत्रह सौ सत्तर से अठारह सौ बत्तीस तक ये प्रतिदिन पंद्रह बड़े प्रश्न लिखा करते थे। इनकी जो पांडुलिपियां हैं, पांडुलिपि जो हस्त लिखित जो लेख थे इनके एक सौ अड़तालीस बॉक्सों में लंदन विश्वविद्यालय तथा ब्रिटिश म्यूजियम में रखे हुए हैं। आगे देखिए इनकी रचनाएं हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट रचनाएं इनकी। देखिए रचनाएं यानी फ्रेगमेंट ऑन गवर्नमेंट, कई बार पेपर में पूछी गई है फ्रेगमेंट ऑन गवर्नमेंट। जो ये रचना है इनकी, इसमें ब्लैक स्टोन, ब्लैक स्टोन की कानूनी टीका का विरोध किया गया है। पेपर में पूछा जाएगा आपसे कि वह कौन सी पुस्तक है जर्मी बेंथम की जिसमें इन्होंने ब्लैक स्टोन, किसकी, ब्लैक स्टोन की कानूनी टीका का विरोध किया है। तो कौन सी पुस्तक होगी वो, यानी फ्रेगमेंट ऑन गवर्नमेंट। अगला प्रश्न है, देखिए इनका अगला जो ग्रंथ है वो है a introduction the principle moral. क्या है? A introduction to the principle moral and legislation. ये काफ़ी बड़ा ग्रंथ है साथियों, ये इसका सर्वोत्कृष्ट ग्रंथ माना गया है, जैसे मैकियावेली का प्रिंस, प्लेटो का रिपब्लिक, इस तरह से।
इनकी अगली पुस्तक है और इस पुस्तक का नाम है, देखिए, ए डिफेंस ऑफ यूजरी। कौन सी पुस्तक है? ए डिफेंस ऑफ यूजरी। दूसरी है a theory of punishment and reward. इसमें से इन्होंने दंड का सिद्धांत पेश किया है। A theory of punishment and reward, दंड का सिद्धांत दिया है। ये दिया है ए ट्रेज्ड ऑन यानी जुडिशियल यानी एविडेंस, जुडिशल एविडेंस। अगली पुस्तक है छठवीं, a principle of introduction law, a principle of introduction law. ठीक है, इसके बाद इनका सिद्धांत है उपयोगितावाद का सिद्धांत। कौन सा सिद्धांत है? उपयोगितावाद। आप इसे अच्छे से समझेंगे। जो उपयोगितावाद है यानी उपयोगितावाद के जनक जर्मी बेंथम माने जाते हैं। कौन माने जाते हैं? जर्मी बेंथम माने जाते हैं। उपयोगितावाद शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम डेविड ह्यूम ने किया था। कई बार ये प्रश्न पूछा गया है कि उपयोगितावाद का सबसे पहले, उपयोगितावाद शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? तो डेविड ह्यूम ने किया था अपनी पुस्तक यानी ट्रेटाइज ऑफ ह्यूमन में, ट्रेटाइज, ट्रेटाइज ऑफ ह्यूमन में किया था। देखिए, इन्होंने मानव स्वभाव का केंद्र बिंदु उपयोगितावाद बताया है। जो मानव स्वभाव का जो केंद्र बिंदु है जर्मी बेंथम ने वो उपयोगितावाद बताया है। क्या बताया है? उपयोगितावाद। देखिए, इनका जो उपयोगितावाद है ये अधिकतम व्यक्तियों का अधिकतम सुख का सिद्धांत बेंथम ने दिया था। बार बार ये प्रश्न आता है इसका। यदि हम बात करते हैं अधिकतम व्यक्तियों के अधिकतम सुख का सिद्धांत, इनसे पहले यानी इस शब्द का प्रयोग, किस शब्द का? अधिकतम व्यक्तियों का अधिकतम सुख का सिद्धांत शब्द का प्रयोग सबसे पहले हचेसन ने किया था। किसने किया था? हचेसन ने किया था। तथा बाद में प्रस्टले ने अपनी पुस्तक, प्रस्टले ने अपनी पुस्तक यानी एसे ऑन गवर्नमेंट, बहुत इंपॉर्टेंट पुस्तक है ये। एसे ऑन गवर्नमेंट किसकी पुस्तक है? प्रस्टले की है। यानी आप एक बार फिर से समझिए कि अधिकतम व्यक्तियों के अधिकतम सुख का सिद्धांत जो है, यानी अधिकतम व्यक्तियों के अधिकतम सुख का जो सिद्धांत जो दिया था सबसे पहले, इस शब्द का प्रयोग हचेसन नाम, हचेसन नामक विद्वान ने किया था तथा बाद में प्रस्टले ने अपनी पुस्तक एसे ऑन गवर्नमेंट में किया था। देखिए, इसमें दे रखा है मैं अधिकतम व्यक्तियों का अधिकतम सुख का सिद्धांत दिया गया है। किसमें दिया गया था? एसे ऑन गवर्नमेंट में।
उससे बेंथेम सर्वाधिक प्रभावित थे। किससे प्रभावित थे? इनका जो ऐसे ऑन गवर्नमेंट था, किसका? प्रेस्टले का, इससे ये सर्वाधिक प्रभावित थे। अब बात करेंगे हम बेंथेम का उपयोगितावाद। इससे पहले हमने बेंथेम के बारे में पूरी जानकारी दे दी आप लोगों को। अब हम बात करेंगे बेंथेम के सिद्धांतों के बारे में, यानी बेंथेम का उपयोगितावाद। देखिए, बेंथेम का उपयोगितावाद, ये इंटरनेशनल ऑफ the principle, ये international of the principle of moral and legislation, जो ये ग्रंथ है इनका, इसमें मानव जीवन के दो स्वामी बताए इन्होंने। मानव के कितने स्वामी बताए हैं? दो स्वामी बताए हैं इन्होंने। मानव के दो स्वामी बताए हैं। पहला है सुख और दूसरा है दुख। पहला सुख, दूसरा दुख। सुख क्या है? जिस कार्य से सुख मिलता है वो उचित और उपयोगी होगा, यानी जिस कार्य से सुख मिलता है वो सुख कैसा होगा? वो उचित और उपयोगी होता होगा। और जिस कार्य से दुख मिलता है वो अनुचित और अनुपयोगी होगा, अनुचित और अनुपयोगी होगा, ऐसा इन्होंने अपने सिद्धांत में बताया है। देखिए, इसमें दे रखा है बेंथेम, यानी सुख साध्य होता है, बाकी सब साधन है। यानी सुख को क्या माना है इन्होंने? साध्य माना है। आगे देखेंगे, सुख की प्राप्ति के इन्होंने चार साधन बताए हैं। सुख की प्राप्ति के कितने साधन बताए हैं? चार। वो कौन कौन से साधन है चार, वो देखना। धर्म, राजनीति, नैतिकता, भौतिक वस्तुएं। यानी जो धर्म है, यानी धर्म प्रदत्त हो, सुख होता है, उसे धर्म यानी धार्मिक सुख बोला है, यानी साधन, यानी जो धर्म से मिलता है उसे धर्म प्रदत्त, जो राज, राजनीति से प्राप्त होता है उसे राजनीति प्रदत्त, तो जो नैतिकता से प्राप्त होता है उसे नैतिक, जो प्राकृतिक वस्तुएं यानी जो भौगोलिक दृष्टि से जो हमें मिलता है समाज में रहकर, उसे भौतिक सुख कहा है। आगे दे रखा है इसमें, सुख व दुख मात्रात्मक गुणात्मक नहीं, बेंथेम। देखिए <coughs> जो जर्मी बेंथम है, इन्होंने सुख सुख को केवल मात्रात्मक सुख की गणना की है, गुणात्मक सुख को ये नहीं मानते हैं। इसमें आपको समझा दूं, ये कह रहा है अपने इस मात्रात्मक सुख में कि सुख की मात्रा होनी चाहिए। एक व्यक्ति पढ़ाई में सुख प्राप्त कर रहा है, एक व्यक्ति शराब पीकर सुख प्राप्त कर रहा है, मतलब सुख की मात्रा बता रहा है केवल, ये ये गुण नहीं बता रहा है। ये ये कोई ज़रूर नहीं है कि जो सुख उनको मिला है वो गलत नीतियों से मिला है तब भी सुख मिला है, और सही रास्तों रास्तों से मिला है तो भी सही मिला है। जैसे मान लीजिए एक शरीफ सज्जन इंसान को लुटेरे ने लूट लिया है, जो लुटेरों ने जो लूटा है एक सज्जन शरीफ व्यक्ति को, तो उनको भी जो माल हाथ लगा है उसमें जो सुख प्राप्त हुआ है उसकी गणना ये करता है। देखिए, मतलब ये सुख की मात्रा बताता है केवल, और क्या नहीं बताता है, ये गुण नहीं बताता उसके। अब देखिए, सुख ऑब्लिक दुख का वर्गीकरण, सुख ऑब्लिक दुख का वर्गीकरण किस प्रकार किया जरा देखना इसे। सुख और दुख का जो वर्गीकरण किया है, सामान्य सुख और सामान्य दुख, जटिल सुख और जटिल दुख, समझते हैं। देखिए, यानी सामान्य सुख और सामान्य दुख, जटिल सुख और जटिल दुख। इन्होंने बताया है सामान्य सुख है वो चौदह प्रकार के होते हैं और सामान्य दुख है वो बारह प्रकार के बताए इन्होंने। देखिए, सुख मापी के आधार सात आधार बताए इन्होंने कि सुख जो मापन होता है वो निम्न सात आधारों पर होता है। नंबर एक दे रखा है इसमें, देखिए, नंबर एक तीव्रता, नंबर दो यानी कलावधि, निश्चितता, निकटता, जनशक्ति, विशुद्धता और विस्तार या व्यापकता। इन्होंने जनशक्ति और विशुद्धता को श्रेष्ठ बताया है। यानी सुख मापी के सात आधार बताए। पेपर में यदि आ जाए प्रश्न, सुख मापन के कितने आधार बताए हैं बेंथम ने, तो सात आधार बताए हैं। कितने? सात। तो तीव्रता, सुख की तीव्रता होनी चाहिए, उसकी समय अवधि होनी चाहिए, सुख निश्चित होना चाहिए और निकट होना चाहिए। जनशक्ति और दे रखा है विशुद्धता, विस्तार या व्यापकता।
देखिए, जर्मी बेंथम ने सुख और दुख में अंतर के बत्तीस लक्षण माने हैं। कई बार प्रश्न पूछा गया है नेट की परीक्षा में कि सुख और दुख में अंतर के जो लक्षण कितने बताए हैं या कितने लक्षण माने हैं, बत्तीस। बेंथम के राजनीतिक विचार। तो सबसे पहले हम क्या बात करेंगे अब, बेंथम के राजनीतिक विचार। तो बेंथम ने दो प्रकार के राजनीतिक विचार दिए हैं मुख्य रूप से। एक तो दिया है निषेधात्मक राजनीतिक विचार और दूसरा दिया है विधेयात्मक राजनीतिक विचार। जो निषेधात्मक राजनीतिक विचार दिया है, इसमें इसने क्या माना है, निषेधात्मक, निषेध मना होता है वैसे पूर्ववर्ती, क्या माना है, पूर्ववर्ती राजनीतिक अवधारणाओं का खंडन। यानी इन्होंने जो राजनीतिक जो इसके सिद्धांत हैं, इसमें इन्होंने दो प्रकार से अपने तर्क दिए हैं, निषेधात्मक राजनीतिक विचार और एक है विधेयात्मक राजनीतिक विचार। जो इसका निषेधात्मक राजनीतिक विचार है, इसमें क्या है, इन्होंने पूर्ववर्ती राजनीतिक अवधारणाओं का खंडन किया है। इसमें इन्होंने प्राकृतिक अधिकारों का खंडन किया है। इसके बारे में हम आपको चर्चा करेंगे। एक है सामाजिक समझौते का खंडन और विधेयता, जो विधेयकता में दिया जो इन्होंने राजनीतिक विचार, ये जो सुख देने जो इन्होंने खुद ने दिए हैं ना, वो विचार हैं, यथा राज्य संबंधी विचार, कानून संबंधी विचार, दंड संबंधी विचार, संप्रभुता संबंधी विचार, संपत्ति संबंधी विचार, स्वतंत्रता और अन्य सुधारवादी इनके जो हैं ये। राज्य एक कृत्रिम संस्था है, very most, very very most है। पिछली बार नेट की परीक्षा में पूछा गया है, राज्य एक कृत्रिम संस्था है, ऐसा कौन मानता है? तो कौन मानता है? जर्मी बेंथम। देखिए अब पहला पढ़ेंगे हम, क्या पढ़ेंगे इसमें देखेंगे अपन प्राकृतिक अधिकारों का खंडन, कि इन्होंने प्राकृतिक अधिकारों का खंडन किस तरह किया है। ये मूर्खतापूर्ण है, यानी प्राकृतिक अधिकारों को क्या कहा इन्होंने, ये मूर्खतापूर्ण है, ये काल्पनिक है, ये आधारहीन है। क्या माना है? प्राकृतिक अधिकारों का खंडन करते हुए कहा है ये मूर्खतापूर्ण है, ये काल्पनिक है, ये आधारहीन है। आगे इसमें लिखा हुआ है प्राकृतिक अधिकार बैसाखियों के सहारे खड़ा आलंकारिक बकवास है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बार बार परीक्षा में पूछा जाता है, प्राकृतिक अधिकार बैसाखियों के सहारे खड़ा एक अलंकारिक बकवास है। तो अधिकारों को बकवास किसने बताया है साथियों? जर्मी बेंथम ने। अगला देखिए, सामाजिक समझौता सिद्धांत। इन्होंने सामाजिक समझौता सिद्धांत का क्या किया है? खंडन किया है।
देखिए, परंपराओं व रूढ़िवादियों का विरोध किया है, यानी जो सामाजिक जो परंपराएं उनका इन्होंने इस सिद्धांत में क्या किया है, विरोध किया है और अपना मत प्रकट किया है। अगला है विधेयात्मक विचार, जो राज्य संबंधी विचार इनका। देखो, जो राज्य संबंधी विचार है ये इसमें दिया है, राज्य संप्रभु होगा, कानून निर्माता होगा। जो राज्य होगा क्या होगा, वो संप्रभु होगा और क्या होगा, कानून निर्माता होगा। अगला देखिए, ये देखिए इसमें दे रखा है कानून संबंधी, इसका दूसरा पॉइंट था, और ये ये है कानून संबंधी विचार, जो इनका विधेय विधेयकता में है, जो इसमें कानून संबंधी विचार दिए हैं इसमें यह संप्रभु के आदेश ही कानून है, राज्य विधि निर्माण निर्माता निकाय है, यानी संप्रभु के जो आदेश हैं वही क्या होंगे, कानून होंगे। ऐसा कौन मानता है, जर्मी बेंथम। आगे दे रखा है कानूनों का पालन करना प्रत्येक व्यक्ति का कर्तव्य है, ऐसा भी इन्होंने कहा है कि कानून व्यक्ति को मानने चाहिए। आगे दे रखा है निम्न दो प्रकार के कानून स्वीकार किए इन्होंने, या अपने सिद्धांत में निम्न दो प्रकार के कानूनों की व्याख्या की है। नंबर एक दैवीय कानून और नंबर दो मानवीय कानून। जो दैवीय कानून बताए हैं इन्होंने, इनको इन्होंने अस्पष्ट बताया है। कैसा बताया है कि जो दैवीय कानून होंगे वो अस्पष्ट होंगे, वो ठीक नहीं है। मानवीय कानून, इन्होंने मानवीय कानून को चार प्रकार का बताया है। ये पेपर में पिछली बार पूछ लिया गया फर्स्ट ग्रेड में कि मानवीय कानून कितने स्वीकार किए इन्होंने, तो इन्होंने मुख्य रूप से कानून को दो भागों में बांटा है, दैवीय कानून और मानवीय कानून। मानवीय कानून को इन्होंने चार भागों में बांटा है, तो अंतर्राष्ट्रीय कानून, संवैधानिक कानून, नागरिक कानून और फौजदारी कानून। अंतर्राष्ट्रीय, संवैधानिक, नागरिक और फौजदारी कानून। आगे देखिए, बेंथम ने श्रेष्ठ कानून के छह लक्षण बताए हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है इसकी, जरा देखना एक बार। इन्होंने यानी बेंथम ने श्रेष्ठ कानून के कितने लक्षण बताए हैं, छह। कानून जनता की आशा और आकांक्षा व बुद्धि यानी विवेक बुद्धि के विपरीत ना होने चाहिए। क्या कहा है, यानी बेंथम ने श्रेष्ठ कानून के छह लक्षण बताए कि कानून कैसे होने चाहिए। देखो, कानून जनता की आशा आकांक्षा व विवेक बुद्धि के विपरीत ना होने चाहिए। दूसरा है कानून का ज्ञान जनता को होना चाहिए, यानी होना चाहिए कानून विरोधाभासी ना हो, कि कानून ऐसा ना हो जिसका दूसरी जनता विरोध कर रही हो। अगला पॉइंट है चौथा, इसमें कानून सरल व स्पष्ट भाषा में होने चाहिए, कानून व्यवहारिक हो, कानून का कानून का पालन हो, उल्लंघन पर दंड की व्यवस्था होनी चाहिए। आगे दे रखा है इसमें न्याय संबंधी विचार। इससे पहले अभी हम देख रहे थे इसके राजनीतिक विचार। राजनीतिक विचारों में हमने आपको देखा था कि इसको जो कानून संबंधी छह लक्षण बताए थे वो कौन से हैं, कानून की क्या विशेषता होनी चाहिए, ये हमने देखा है। तो न्याय संबंधी विचार इनका, जो इनका न्याय संबंधी विचार है वो देखिए। न्याय संबंधी विचार, तत्कालीन इंग्लैंड की औपचारिक न्याय व्यवस्था का खंडन किया है इन्होंने। तत्कालीन जब ये उस समय थे उस समय की इन्होंने इंग्लैंड की औपचारिक न्याय व्यवस्था का क्या है, खंडन किया है तथा अनौपचारिक न्याय की मान्यता दी थी। अर्थात व्यक्ति खुद वकील हो, यानी जूरी न्याय व वकीलों का इन्होंने घोर विरोध किया है। खुद का खुद व्यक्ति वकील हो, ऐसा इन्होंने सिद्धांत दिया था और औपचारिक न्याय की इन्होंने खंडन किया है, अनौपचारिक न्याय की बात करते हैं। आगे देखिए।
देखिए, इनके न्याय के संबंध में सर हेनरी मैन ने एक वक्तव्य कहा है, जरा सुनना इसे। बेंथेम के समय से वर्तमान तक, यानी बेंथेम के समय से वर्तमान तक जितने भी न्यायिक सुधार हुए हैं, उनमें उनमें से मुझे एक भी ऐसा नहीं लगता जो बेंथेम से प्रभावित नहीं थे। काफ़ी अच्छी लाइन है सर हेनरी मैन की। इन्होंने क्या कहा है कि बेंथेम के समय से वर्तमान तक जितने भी न्यायिक सुधार हुए हैं, उनमें से मुझे एक भी ऐसा न्याय नहीं लगता जो बेंथेम से प्रभावित ना हो। आगे दे रखा है सेवाइन। सेवाइन ने क्या कहा है? बेंथेम के न्यायिक संबंधी कार्य सर्वश्रेष्ठ व महान थे, वेरी मोस्ट। यदि पेपर में पूछा जाए आपसे कि बेंथेम के न्याय सिद्धांत को सर्वश्रेष्ठ मानने वाले व्यक्ति कौन थे, तो सेवाइन। अब इनके संप्रभुता संबंधी विचार, कौन से विचार? संप्रभुता संबंधी विचार निरपेक्ष व असीमित अविभाज्य है। जो संप्रभुता संबंधी विचार इनके, ये निरपेक्ष व असीमित अविभाज्य है। राज्य विधि निर्माण का समर्थन करता है, ये राज्य में जो विधि निर्माण का समर्थन करता है। बेंथेम के दंड सिद्धांत, अगला है इनका जो बेंथेम का जो दंड सिद्धांत है, ये देखेंगे। देखिए जरा, बेंथेम का दंड संबंधी विचार सुधारात्मक व निवारात्मक सिद्धांत का मिश्रण है। इनका जो दंड सिद्धांत है वो कैसा है? सुधारात्मक व निवारात्मक सिद्धांत का मिश्रण है। बेंथेम ने सभी प्रकार के दंड बुराई हैं। क्या कहा था? बेंथेम ने कहा था सभी प्रकार के दंड बुराई हैं, लेकिन दंड बड़ी बुराई का अंत करते हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कोटेशन है इसका। क्या कहा है? बेंथेम ने सभी प्रकार के दंड बुराई बताए हैं, लेकिन दंड बुराई का अंत करते हैं, इसलिए दंड उपयोगी व उचित हैं। दंड दिए जाने चाहिए दंड को कम करने के लिए, लेकिन दंड होना कैसा चाहिए? सुधारवादी।
देखिए, दंड संबंधी इनकी विशेषता है, वो है क्या विशेषता, इन्हें देखिए ढंग से। दंड अपराध के अनुपात में होना चाहिए। क्या बताते हैं दंड के सिद्धांत में ये कि दंड उतना ही होना चाहिए जितना उन्होंने गुनाह किया है, यानी दंड अनुपात के अनुसार होना चाहिए, यानी दंड समान भाव हो, अन्यायपूर्ण व निर्दयतापूर्ण नहीं हो। दंड कैसा नहीं हो? अन्यायपूर्ण नहीं हो और निर्दयतापूर्ण नहीं हो। आदर्शवादी ना होने चाहिए। दंड भी कैसे होने चाहिए? आदर्शवादी। अपराधी पीड़ित पक्ष की क्षतिपूर्ति करे। जो अपराधी है वो पीड़ित पक्ष की क्षतिपूर्ति को पूरा करे जो उनको नुकसान हुआ है, ऐसा होना चाहिए दंड। जनमत के अनुकूल हो। दंड कैसा होना चाहिए इनके अनुसार? जनमत के अनुकूल। मृत्युदंड बहुत ही कम स्थिति में दिया जाना चाहिए, मृत्युदंड नहीं दिया जाना चाहिए। लगभग कोई जब ऐसी परिस्थिति आती है कि बस अब बड़ा जुर्म है तो ही उसे दंड दिया, मृत्युदंड दिया जाना चाहिए, बल्कि ये मृत्युदंड का विरोध करता है। देखिए, बेंथम के शासन संबंधी विचार, कौन से विचार हैं? शासन संबंधी विचार। देखिए, राजतंत्र, कुलीन तंत्र, लोकतंत्र में से लोकतंत्र का ये समर्थन करते हैं। जैसे अब पेपर में पूछा जाए कि जर्मी बेंथम समर्थक थे राजतंत्र के, कुलीन तंत्र के, लोकतंत्र के, तो साथियों ये लोकतंत्र के प्रबल समर्थक माने जाते हैं। इनके लोकतंत्र संबंधी विचार, देखिए लोकतंत्र संबंधी जो विचार हैं ये क्या हैं? गुप्त मतदान प्रणाली हो, कैसा होना चाहिए? गुप्त मतदान द्वारा। और कैसा होना चाहिए? वयस्क मताधिकार के आधार पर। ये कहते हैं एक सदनीय संसद हो, लाड़ सभा का ये अंत करना चाहते हैं, यानी दूसरा सदन नहीं होना चाहिए, एक सदनीय संसद हो, लाड़ सभा का ये अंत करते हैं। वार्षिक संसद के निर्वाचन की बात करते हैं कि जो संसद का जो गठन है हर वर्ष होना चाहिए। महिलाओं के मताधिकार का ये समर्थन नहीं था। महिलाओं को ये मताधिकार का समर्थन नहीं था। ये वाला पॉइंट इनका मुझे भी नेगेटिव लगता है। फिर भी इनका जो विचार है ये महिलाओं को मताधिकार देने का समर्थन नहीं करते थे। अगला है यानी जेल संबंधी विचार। इनके जेल संबंधी विचार, तो जेल संबंधी विचारों में क्या है? कैदियों को शिल्प शिक्षण दिया जाना चाहिए। क्या कहते थे कैदी संबंधी विचार में? कैदियों को शिल्प शिक्षण दिया जाना चाहिए। कैदियों के चरित्र के उत्थान हेतु धार्मिक, यानी कैदियों के चरित्र के उत्थान हेतु धार्मिक व नैतिक शिक्षा देने की बात करता है। काफ़ी अच्छे विचार वाले ये एक दार्शनिक माने गए हैं। जेल के संबंध में उन्होंने कहा है कैदियों को शिल्प शिक्षण दिया जाना चाहिए और कैदियों के चरित्र के उत्थान हेतु धार्मिक व नैतिक शिक्षा देने की बात करता है। तो इनके शिक्षा संबंधी विचार देखो, शिक्षा संबंधी विचार में इन्होंने क्या कहा है ये देखिए। शिक्षा संबंधी विचार इसके दो प्रकार के हैं। शिक्षा संबंधी विचार कितने प्रकार में दिए इन्होंने? दो प्रकार में। देखो वो क्या दिया है इन्होंने शिक्षा संबंधी विचार में, यानी जो शिक्षा पर जो खर्च होगा वो कौन करेगा? राज्य वहन करेगा, पहली बात। दूसरा है गरीब व अनाथ बच्चों की शिक्षा। ये पहले पॉइंट में क्या कहता है कि शिक्षा किसको दी जानी चाहिए? गरीब व अनाथ बच्चों की शिक्षा, मध्य व उच्च वर्ग की शिक्षा। और इसमें भी ये खर्च किसकी बात कर रहा था? अभी राज्य की बात कर रहा कि राज्य वहन करेगा। शिक्षा का उद्देश्य, इनके संबंध में शिक्षा का क्या उद्देश्य है ये देखना। चरित्र निर्माण व कला कौशल का विकास होना चाहिए। ये कहते हैं शिक्षा ऐसी होनी चाहिए जो चरित्र निर्माण करे व कला कौशल का विकास करे। देखिए इस दार्शनिक की भी कुछ ना कुछ आलोचना है, वो आलोचना हम आपको पेश कर रहे हैं। कुछ लोगों ने इसे का आलोचनात्मक विवेचना की है, जैसे भौतिकवाद उपयोगितावाद पर आधारित। देखिए भौतिकवाद उपयोगितावाद पर अधिक बल देने से नैतिकता समाप्त हो जाती है। यानी इन्होंने भौतिक भौतिकवाद या उपयोगितावाद पर अधिक बल दिया था, जिससे नैतिकता छीन हो गई थी, समाप्त हो गई थी। बेंथम का सुख मात्रात्मक है, केवल ये सुख जो बताता है वो मात्रात्मक बताता है, गुणात्मक नहीं बताता है। गुणात्मक की बात करेगा तो वो होंगे जी एस मिल। व्यावहारिक व अमनोवैज्ञानिक है। क्या है इनके, ये कैसे थे? व्यवहारिक और अमनोवैज्ञानिक। सुखवादी मापक यंत्र दोषपूर्ण है। इनके सुखवादी जो मापक यंत्र है उसे क्या माना गया है? दोषपूर्ण माना गया है। आगे दे रखा है मेकन के अनुसार। क्या है मेकन के अनुसार? काफी अच्छी कोटेशन है, आप भली भांति सुने। राजनीति शास्त्र में अंकगणित का, राजनीति शास्त्र में अंकगणित का उतना ही निरर्थक है जितना गणित शास्त्र में राजनीति शास्त्र का। काफी अच्छा कोटेशन है, यदि आपको ये कोटेशन समझ में नहीं आया है एक बार फिर से जान लीजिए। राजनीति शास्त्र में अंक गणित का प्रयोग उतना ही निरर्थक है जितना गणित शास्त्र में राजनीति का, ऐसा मैकन ने कहा था। किसने कहा था? मैकन ने। बेपर के अनुसार, बेपर ने क्या कहा है जब देखो, बेपर के अनुसार बेंथेम अपने पूर्ववर्ती विचारों को गले से उतार गया, लेकिन देखिए दोबारा देखिए, बेंथेम अपने पूर्ववर्ती विचारों को गले से उतार गया लेकिन पचा नहीं पाया, अर्थात इनके अंदर मौलिकता का भाव नहीं था, मौलिकता का अभाव था। काफी अच्छी कोटेशन है। बेपर ने क्या कहा है? बेंथेम अपने पूर्ववर्ती विचारों को गले से उतार गया लेकिन पचा नहीं पाया, अर्थात मौलिकता का अभाव था। कार्लाइल ने इस, इसके सिद्धांत को, इसके दर्शन को क्या कहा है? सुअर दर्शन। क्या कहा है साथियों? सुअर दर्शन। ये प्रश्न भी कई बार पेपर में पूछा जा चुका है। कार्लाइल ने सुअर दर्शन कहा है इनके सिद्धांत को। मैक्सी का एक कोटेशन है, ये जरा आप ध्यान सुनेंगे अंतिम। बेंथेम का उपयोगितावाद भेड़िया समाज में, देखिए बेंथेम का उपयोगितावाद भेड़िया समाज में भेड़ियापन व साधु समाज में साधुपन, बाकी जबकि मिल का उपयोगितावाद प्रत्येक स्थिति में साधुपन का उल्लेख करता है। यानी जो ये कोटेशन जो मैक्सी ने दिया है ये जे एस मिल और जर्मी बेंथम में, जर्मी बेंथम और जे एस मिल के अंतर स्पष्ट करते हुए बताया है कि बेंथम का उपयोगितावाद भेड़िया समाज को में भेड़ियापन, साधु समाज में साधुपन, जबकि मिल का उपयोगितावाद प्रत्येक व्यक्ति में यानी साधुपन का भाव देखता है। तो साथियों कैसा लगा आपको हमारा ये वीडियो? साथियों हमने आपको बीच में डिस्टर्ब नहीं किया, इसी प्रकार हमने आपको सभी वीडियो यानी सभी टॉपिक पॉलिटिकल साइंस के डाल रखे हैं आपको और वन बाय वन आपको मिलते रहेंगे। यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, इससे आने वाले महत्वपूर्ण प्रश्न हम आपको अगले वीडियो में देने वाले हैं। Thank you साथियों, मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक के साथ।